एक इंसान जिसके ज़िंदगी से सारा रंग उड़ गया था, वो जी रहा था एक बेजान पत्थर की तरह, लेकिन एक डॉग आके उसके ज़िंदगी में रंग भर देता है। दोस्तों, इस मूवी ने सबके दिलों को ऐसे छू लिया था कि इसे देखने के बाद आँखों से पानी नहीं आया, ऐसा इंसान नहीं मिलेगा। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Filmy Duniya Talkie और आज का मूवी ट्रिपल सेवन Charlie. दोस्तों, आपका प्यार मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और एक प्यारा सा कमेंट कर देना जिससे मुझे मोटिवेशन मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। मूवी के शुरू में एक पेट सेंटर को दिखाया जाता है, जहाँ बहुत सारे पेट को बेचने के लिए रखा गया था। वहाँ से एक डॉग भाग के शहर की तरफ़ आती है। इधर उधर भटकते भटकते वो एक वक्त भूख से बहुत परेशान हो जाती है। वो जहाँ भी जाती है, लोग उसे भगा देता है। एक दिन वो एक कॉलोनी में घुस जाती है, लेकिन उस कॉलोनी में डॉग रखना मना था। वहाँ राहुल नाम का एक लड़का रहता था। राहुल का पूरा परिवार एक कार एक्सीडेंट में मर गया था। तब से वो अकेला ही रहता है। वो किसी से बात भी नहीं करता है। उसे किसी से कोई मतलब नहीं। और वही वो डॉग एक डस्टबिन के बगल में रहने लगती है। राहुल हर दिन उसका जो बचा हुआ खाना फेंक देता है, उसे खा के वो ज़िंदा रहती है। ऐसे धीरे धीरे वो डॉग राहुल के नज़दीक होने लगती है। एक दिन जब राहुल घर वापस आ रहा था, तब वो भी उसके पीछे पीछे आ रही थी। अचानक एक बाइक वाला आके उसके साथ एक्सीडेंट होके गिर जाता है। इससे बाइक वाला और उसे चोट लग जाता है। राहुल उसे इग्नोर करके घर में घुस जाता है। वहाँ सभी कॉलोनी वाला दौड़ के आता है और बाइक वाला को बहुत केयर करने लगता है और कहता है, ये डॉग अगर मर जाता तो शायद ये बाइक वाला बच जाता। ये सुनकर राहुल को थोड़ा खराब लगता है। वो बाइक लेके बाहर आता है और इसे उठा के हॉस्पिटल लेके जाता है। वहाँ डॉक्टर इसका इलाज करके सात दिन का दवाई देता है और घर ले जाने के लिए कहता है। लेकिन राहुल कहता है कि ये मेरा डॉग नहीं है, अब इसे यहीं रख दीजिए। डॉक्टर कहता है कि हमारे यहाँ पहले से बहुत सारे डॉग है, इसके लिए जगह नहीं होगा, अब इसे ले जाइए। अगर कोई इसे अडॉप्ट करने वाला आएगा तो मैं उन्हें आपका एड्रेस दे दूँगा। आखिर राहुल उसे अपना घर लेके आता है, लेकिन कुछ दिनों के अंदर वो राहुल को परेशान कर देती है। कभी फ्लोर पे पोटी कर देती है तो कभी सोफा फाड़ देती है। और टीवी में जब एक एड आता है जिसमें बहुत सारा स्नोफॉल दिखाया जाता है, तब टीवी के सामने बहुत उछालती रहती है और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है। इधर डॉक्टर को कोई भी अडॉप्ट करने वाला नहीं मिल रहा था। एक दिन कॉलोनी वालों को पता चल जाता है कि उसके घर में डॉग है। वो लोग सभी राहुल के घर के सामने कंप्लेन करने आती है। वो लेकिन राहुल उन पे गुस्सा होने से वो लोग कुछ बोल नहीं पाता है। इधर डॉक्टर को एक परिवार मिल जाता है जो डॉग अडॉप्ट करने के लिए राज़ी हो जाता है, लेकिन राहुल के घर आके उसका घर का हालत देख के वहाँ से भाग जाते हैं। फिर डॉक्टर राहुल से एक लाइसेंस बनाने के लिए सलाह देता है, जिससे डॉग एडॉप्शन करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके बाद राहुल डॉग का लाइसेंस बनाने जाता है। वहाँ राहुल से देविका नाम की एक लड़की का मुलाकात होता है जो लाइसेंस दे रही थी। वो राहुल से डॉग के बारे में कुछ सवाल पूछती है, लेकिन राहुल उसका ठीक ठाक से जवाब नहीं दे पाता है। फिर भी देविका उसे लाइसेंस दे देती है और वहाँ लाइसेंस नंबर आता है ट्रिपल सेवन। एक दिन देविका अपने टीम के साथ इन्वेस्टिगेशन के लिए राहुल के घर आती है, लेकिन वहाँ उसे ऐसा कुछ नज़र नहीं आती है। तब वो राहुल को बहुत सारा कानून सुना के डराने की कोशिश करती है और जाते वक्त उस डॉग के गले में एक ट्रांसमीटर लगा के जाती है। इधर बाहर एक आदमी का आवाज़ सुन के वो डॉग बाहर आ जाती है। वहाँ राहुल के पड़ोसी चंदन को एक आदमी आके कुछ उल्टा सीधा कह रहा था। राहुल भी डॉग को बुलाने के लिए बाहर आता है और ये देख के वो आदमी वहाँ से भाग जाता है। चंदन सोचता है कि राहुल ने उसकी मदद की है, लेकिन तभी राहुल को एक पैनिक अटैक आता है और वो नीचे गिर जाता है। ये देख के चंदन उसे हॉस्पिटल लेके जाता है, लेकिन वो डॉग पूरा रास्ता दौड़ के एंबुलेंस के पीछे पीछे हॉस्पिटल पहुंच जाती है। हॉस्पिटल में डॉक्टर राहुल का इलाज कर रहा था, तब वो देखता है कि वो डॉग खिड़की से चिल्ला रही है। तब एक हॉस्पिटल स्टाफ कहता है कि ये डॉग पूरा रास्ता एंबुलेंस के पीछे पीछे दौड़ के आए हैं। ये सुन के राहुल खामोश हो जाता है। घर वापस जाके राहुल उसके लिए एक आइसक्रीम ले आता है, क्योंकि वो आइसक्रीम का एड देख के बहुत खुश होती थी। तभी वहाँ एक परिवार उसे लेने आता है। उन्हें वो डॉग बहुत पसंद आता है। वो लोग उसे लेके चला जाता है। राहुल मन ही मन में उसे देना नहीं चाह रहा था, लेकिन कोई रास्ता नहीं था, क्योंकि उसी ने डॉक्टर से कहा कि डॉग को कोई अडॉप्ट करने वाला भेज दे। वो लोग जाने के बाद राहुल बहुत मायूस हो जाता है। एक दिन डॉक्टर फोन करके राहुल से कहता है कि वो एक दिन उस घर में जाके सारे पेपर में साइन करके आए। डॉक्टर के कहने पर राहुल एक दिन उस घर में जाता है, लेकिन वहाँ जाके देखता है कि घर का तो हालत खराब हो रखा था। सब डर के मारे इधर उधर छुपा हुआ था। राहुल हंसते हंसते डॉग को घर लेके आता है। घर आके उसके लिए एक नाम सोचता है। फिर सोचते सोचते उसका नाम रखता है Charlie. फिर राहुल और उसके पड़ोसी एक बच्ची मिलके Charlie का देखभाल करने लगता है। एक दिन राहुल जब काम के लिए जा रहा था, तब Charlie उसे जाने नहीं दे रही थी। राहुल उसे घर में रख के काम पे चला जाता है, लेकिन जब वो वापस आता है तब वो देखता है कि जहाँ पे Charlie को छोड़ के गया था वो उधर ही सोई हुई है। राहुल उसे हाथ लगा के समझ जाता है कि उसका तबीयत बहुत खराब है। राहुल उसे डॉक्टर के पास लेके जाता है और यहीं से कहानी में आती है ट्विस्ट। डॉक्टर चेक करके बताता है कि Charlie को कैंसर हुआ है। ये सुन के राहुल का होश उड़ जाता है। राहुल कहता है, मैंने तो उसके अच्छे से देखभाल की थी, लेकिन डॉक्टर कहता है कि ऐसा कुछ आदमी है जो पैसों के चलते गलत तरीके से ब्रीडिंग कराता है, जिससे कुत्ते के अंदर इस तरह की बीमारी पैदा हो जाती है। घर वापस जाकर राहुल Charlie के बारे में सोच के रोता रहता है। तभी वो देखता है कि Charlie टीवी में वो एड में बर्फ देके उछाल रही थी। राहुल ठान लेता है कि वो Charlie को असली स्नोफॉल दिखाएगा, इसलिए दोनों नॉर्थ इंडिया के लिए निकल जाता है और शुरू होता है इन दोनों की जर्नी। इधर राहुल डर भी रहा था क्योंकि Charlie के हाथ में समय बहुत कम था। तभी डॉक्टर राहुल को एक वीडियो भेजता है जिसमें एक आदमी गलत तरीके से डॉग का ब्रीडिंग करा रहा था। राहुल वहाँ जाता है और उस आदमी को मिट्टी में गला तक गाड़ देता है। फिर एनिमल डिपार्टमेंट को खबर देके वहाँ से निकल जाता है। कुछ देर बाद वहाँ पुलिस वाला आके सबको अरेस्ट कर लेता है। वहाँ एनिमल डिपार्टमेंट वालों के साथ देविका भी आई थी। वहाँ देविका Charlie का लोकेशन ट्रैक करती है और पता चलता है कि Charlie कुछ देर पहले यही थी। तब देविका सोचने लगती है कि शायद राहुल भी इनके साथ मिले हुए हैं। अब देविका राहुल का पीछा करने लगती है। इधर Charlie के एक हरकत की वजह से एक पुलिस वैन का शीशा टूट जाता है, इसलिए पुलिस वाला Charlie और राहुल को थाने में बंद कर देता है। फिर वहाँ देविका पहुंच जाती है और उन्हें छुड़ा लेती है। बाहर निकल के राहुल वहाँ से जाने लगता है, लेकिन देविका कहती है कि तुम उस ब्रीडर के साथ मिले हुए हो, मैं तुम्हें Charlie का कुछ नुकसान करने नहीं दूंगी। लेकिन राहुल उसके बातों का जवाब नहीं देता है और बाइक स्टार्ट करता है। तब देविका भी उसके साथ बाइक में बैठ जाती है। रास्ते में एक जगह पैराग्लाइडिंग चल रहा था। Charlie ये देख के बहुत खुश हो जाती है। तब राहुल उसे लेके पैराग्लाइडिंग करता है। राहुल ये सोच के खुश हो जाता है कि उसने Charlie का एक सपना तो पूरा कर पाया और ये देख के देविका को समझ में आ जाती है कि राहुल कैसा है। वो राहुल से सब जानना चाहती है और उस दिन राहुल उसे Charlie के बारे में सब बताता है। इसके बाद देविका उसके एक दोस्त को कॉल करती है और ये कहानी के बारे में कहती है। उसका दोस्त एक मैगजीन में काम करता था। फिर देविका राहुल को सॉरी बोल के वहाँ से वापस चली जाती है। इधर रास्ते में राहुल का बाइक का तेल खत्म हो जाता है। राहुल रास्ते में हेल्प के लिए इंतजार कर रहा था। तभी नितिन नाम का एक लड़का उसका डॉग ब्लैकी को लेके वहाँ से गुजर रहा था।
नितिन राहुल को अपने साथ लेके जाता है। वहाँ राहुल नितिन के साथ दो दिन रहता है। वहाँ से जाते वक्त नितिन राहुल को एक डॉग शो के बारे में बताता है, जिसमें वो जाने वाला था, लेकिन वो जा नहीं पाएगा बोल के उसका टिकट राहुल को दे देता है। नितिन के घर से निकल के राहुल डॉग शो के लिए निकल जाता है। वहाँ पहुँच के राहुल देखता है कि उसे कुछ समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि इससे पहले वो कभी ऐसे डॉग शो पे नहीं गया था। तभी वहाँ राहुल देविका को देखता है। इधर Charlie का परफॉर्मेंस शुरू होने वाला था। Charlie का परफॉर्मेंस शुरू होने पर Charlie सब गलत करने लगती है। तब वहाँ का जज गुस्सा हो जाता है और Charlie को डिस्क्वालीफाई करने के लिए कहता है। ये सुन के राहुल Charlie से गुस्सा करने लगता है और Charlie जाके राहुल को गुस्सा तोड़ने की कोशिश करती है। इसके बाद राहुल जाके जंपिंग बैरियर को मैक्सिमम लेवल पे सेट करता है और Charlie उस बैरियर को आसानी से जंप कर लेती है और इस तरह वो डॉग शो जीत लेता है। इसके बाद राहुल फिर से अपना जर्नी कंटिन्यू करता है। रास्ते में जाते जाते पता चलता है कि Charlie प्रेग्नेंट है। इधर राहुल के पास पैसा भी खत्म हो जाता है। तब राहुल अपना पसंदीदा बाइक बेच देता है, जिससे वो Charlie के लिए कुछ दवा खरीद सके। इसके बाद बस में बैठ के राहुल शिमला के लिए निकल जाता है, लेकिन रास्ते में स्लाइडिंग होने के कारण आर्मी वाले बस को जाने नहीं देता है। तब राहुल आर्मी ऑफिसर को समझाने की कोशिश करता है कि Charlie ज़्यादा दिन तक नहीं बचेगी, इसलिए उसके आखिरी ख्वाहिश पूरी करने के लिए उसे शिमला जाना ज़रूरी है। लेकिन आर्मी वाला मान नहीं रहे थे। तब राहुल वहाँ गुस्सा होकर चिल्लाने लगता है। इतने में वहाँ कॉर्नेल आ जाता है। कॉर्नेल राहुल को अपने कैंप में लेके जाता है। कॉर्नेल कहता है कि कल हमारा एक गाड़ी बर्फ़ की ओर जा रहा है, तुम Charlie को लेके कल सुबह निकल जाना। राहुल कॉर्नेल से पूछता है कि आप मुझे कैसे पहचानते हैं। कॉर्नेल उसे एक मैगजीन निकाल के देता है, जिसके फ्रंट पेज पे राहुल और Charlie का फ़ोटो था। कॉर्नेल कहता है कि इस मैगजीन में तुम्हारा और Charlie का पूरा कहानी लिखा हुआ है। राहुल समझ जाता है कि देविका का फ्रेंड ने यह कहानी छाप दिया है। राहुल उस रात को कैंप में रुकता है, लेकिन रात को Charlie का तबीयत बहुत खराब हो जाता है। तब राहुल उसे लेके रात को ही बर्फ़ दिखाने के लिए निकल जाता है। काफ़ी दूर चलने के बाद फाइनली वो लोग वहाँ पहुँच जाता है, जहाँ चारों तरफ़ बर्फ़ ही बर्फ़ था और बहुत स्नोफॉल भी हो रहा था। स्नोफॉल देख के Charlie बहुत खुश हो जाती है और उछलने लगती है। इसके बाद दोनों वहाँ बहुत देर तक खेलता है। फिर कैंप में वापस जाके सबको कॉल करता है और कहता है कि वो Charlie को स्नोफॉल दिखा पाया है। रात को राहुल घर वापस जाने की सोच रहा था। अचानक देखता है कि Charlie नहीं है। राहुल सीधा उठ के वही भागने लगता है जहाँ पे स्नोफॉल हो रहा था। जाते जाते राहुल एक पेड़ से टकरा के बेहोश हो जाता है। कुछ देर बाद जब उसे होश आता है, वो फिर दौड़ने लगता है। फिर दूर में एक मंदिर के सामने राहुल Charlie को देखता है। राहुल वहाँ जाते ही Charlie उसके गोद में सो जाती है। फिर Charlie अपनी पैर मुड़ के राहुल को thank you कहती है। कुछ देर बाद राहुल के गोद में Charlie अपनी आखिरी सांस लेते हैं। Charlie मर जाने से राहुल बहुत रोने लगता है और ये सीन देखने के बाद आँखों से पानी नहीं रुक रहा था। राहुल कहने लगता है, मैंने तेरे लिए खुद को बदला, तूने मेरी ज़िंदगी में इतने रंग भर दिए और आज तू मुझे छोड़ के चली गई। तभी राहुल को अंदर से एक आवाज़ सुनाई देता है। राहुल अंदर जाके देखता है कि Charlie उसे अकेला छोड़ के नहीं गई थी, वो बच्चे को जन्म दी है। राहुल उन बच्चों को लेकर घर वापस जाता है। घर आके राहुल एक एनिमल रेस्क्यू सेंटर खोलता है और इस सेंटर का नाम वो Charlie के नाम पे रखता है और इसी सीन के साथ मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। Charlie राहुल की ज़िंदगी से चली तो गई थी, लेकिन उसकी यादें राहुल के दिल में हमेशा रहती है। हमारे ज़िंदगी में भी ऐसा कोई आता है जिसे हम कभी भुला नहीं सकते। तो कैसी लगी दिल छूने वाली ये कहानी, कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना अगले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।